Hey guys, and artificial intelligence का नाम सुनते ही जो सबसे पहली चीज़ हम सबके दिमाग में आती है वह है रोबोट। लेकिन ArtificialIntelligence बस रोबोट तक ही सीमित नहीं है, बल्कि अब तो ये हमारे डेली लाइफ में भी घुस चुका है। चाहे वो गूगल मैप द्वारा हमें कम ट्रैफिक वाला रास्ता दिखाना हो, गूगल असिस्टेंट द्वारा हमारे सवालों का जवाब दिया जाना हो, और इवन अभी जिस वीडियो को आप यूट्यूब पर देख रहे हो उस वीडियो को आप तक यूट्यूब के जरिए पहुंचाना आपके सब्सक्रिप्शन और इंटरेस्ट के आधार पर, ये सब ArtificialIntelligence ही तो है। और आज भी इस वीडियो में हम बिल्कुल इसी के बारे में बात करने वाले हैं। So stay tuned with me till the end of this video and let's know something new. Well guys, artificial intelligence यानी एक ऐसी इंटेलिजेंस जो मैनमेड हो, मतलब इंसानों के द्वारा बनाई गई हो। जैसे हमारे अंदर भी एक इंटेलिजेंस होता है जो हमें नई नई चीज़ें सीखने, समझने और अपने प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के काबिल बनाता है, और उसी तरह मशीनों को भी इंटेलिजेंट बनाया जाता है ताकि वह अपने डिसीजन खुद ले सके, उसका अपना दिमाग हो, हमारी बातें समझ सके, आसपास क्या चल रहा है यह जान सके और समझ सके। ArtificialIntelligence जिसे शॉर्ट में AI कहा जाता है, एक ऐसा फील्ड है जिसमें प्रोग्रामर्स ऐसा सॉफ्टवेयर बनाते हैं जिसे अगर किसी सिस्टम में डाला जाए तो हम उस सिस्टम से काम करवा सकते हैं और यह मशीन बहुत सारे काम आसानी से कर सकती है। मतलब यह मशीन ऐसी है जो इंसानों की तरह ही चीज़ों को परखती है, समझती है और फिर क्या करना है खुद डिसाइड करती है। अब इस सोफिया को तो आपने देखा ही होगा जो एक इंसान जैसी दिखने वाली रोबोट है और इंसानों की तरह अलग-अलग एक्सप्रेशन के साथ बात कर सकती है। हांगकांग में बनी यह रोबोट भी ArtificialIntelligence का यूज करती है। इस रोबोट को इस तरह बनाया गया है कि यह हमारे चेहरे के एक्सप्रेशन, हाथों का हिलाना, यह सब देखकर हमारी फीलिंग्स को समझ सकती है और उस पर रिएक्ट भी कर सकती है। और बिना ड्राइवर के चलने वाली गाड़ियों के बारे में तो आपने सुना ही होगा, एक ऐसी टैक्सी जो बिना ड्राइवर के खुद ब खुद चल सकती है और इनफैक्ट अमेरिका के कुछ जगहों पर चल भी रही है। और बिल्कुल इनमें ArtificialIntelligence सॉफ्टवेयर डाला जाता है जो चलते चलते डाटा कलेक्ट करता है और उस डाटा से सीखता भी है। इन मशीनों को इंटेलिजेंट बनाने के लिए इन्हें डाटा दिखा दिखा कर सिखाना पड़ता है। ये मशीन डाटा से ही सीखती हैं, जिसके लिए प्रोग्रामर्स प्रोग्राम बनाते हैं, कोडिंग करते हैं और इन मशीनों को सिखाते हैं। अब यह मशीन इंसानों जितना इंटेलिजेंट बन पाए या नहीं, लेकिन इंसानों द्वारा होने वाली कामों को आसान जरूर कर देगा। आज हमारे आसपास कितनी सारी चीज़ें ArtificialIntelligence के द्वारा हो रही है, जरा सोचिए। बदलती दुनिया के साथ कुछ टाइम बाद हम बिना ड्राइवर वाली गाड़ियों में बैठकर ट्रैवल कर पाएंगे। जगह-जगह ऑफिस, फैक्ट्रीज में रोबोट काम कर रहे होंगे और घर पर डिलीवरी भी ड्रोन से होगी। अब कई लोगों के चर्चा का विषय यह बन गया है कि अगर सारा काम मशीन करेंगी, मीन्स रोबोट करेंगे, तो हम क्या करेंगे, हमारे जॉब का क्या होगा। और यह बात तो है ही कि वह सारे काम जिसमें दिमाग का इस्तेमाल कम होगा वो काम मशीन बिना किसी थकान और गलती के ज़्यादा अच्छे से कर पाएगी। तो शायद ऐसे जॉब्स की अपॉर्चुनिटी फ्यूचर में ख़त्म हो जाए। लेकिन साथ ही साथ एक्सपर्ट्स का ये भी मानना है ArtificialIntelligence के ग्रोथ के साथ साथ नई जॉब्स के ऑफर भी खुल जाएंगे। इन मशीनों को बनाना, रिपेयर करना, नए नए कोड लिखना एंड मोर। लेकिन असल में यह कहानी किधर जाएगी ये तो टाइम ही बताएगा। और आपको क्या लगता है इसके बारे में मुझे जरूर बताना नीचे कमेंट सेक्शन में। बाकी इस वीडियो को लाइक जरूर करना और फिलहाल आज के वीडियो के लिए बस इतना ही एंड सी you soon.